हाय, कैसे हो आप सब लोग। तो पहले मैं बताऊंगा कि FlutterFlow है क्या, मतलब क्या है ये चीज़। FlutterFlow आपका एक तरह से एक लो कोड या आप नो कोड बोल सकते हो। देखो दोनों में डिफरेंस है। एक होता है लो कोड जिसमें आपको कोडिंग बहुत ही ज़्यादा कम करनी पड़ती है, और एक होता है नो कोड जिसमें आपको कोडिंग बिल्कुल नहीं करनी पड़ती है। तो FlutterFlow जो है ये एक हाइब्रिड है, मतलब दोनों का मिक्सचर है। आपको इसमें कुछ फीचर्स बनाने के लिए, कुछ फीचर बनाने के लिए कोडिंग भी डालना पड़ेगा, और अगर कुछ एडवांस फीचर्स नहीं डालने हैं तो आप इसको नो कोड भी रख सकते हो। तो इसलिए ये दोनों है। इतना समझ में आ गया। आप इसमें विजुअल डेवलपमेंट करते हो। विजुअल डेवलपमेंट का मतलब होता है, मैं आपको दिखाता हूँ एक बार। मैं इसको अगर रिफ़्रेश कर दूँ तो आप देखो, जैसे ये आपको दिख रहा है ना, यहाँ पे एक developer गया, यहाँ पे यहाँ पे क्लिक किया, इसको ऐड कर रहा है, ये सब मतलब जैसे आप पेंट में करते थे, जैसे आपने पेंट यूज़ किया होगा, वर्डप्रेस यूज़ किया होगा, तो उसमें वो सारी चीज़ें होती हैं विजुअल डेवलपमेंट। तो विजुअल डेवलपमेंट के ज़रिए आप इसमें ऐप बना सकते हो, वेबसाइट बना सकते हो, सॉफ्टवेयर बना सकते हो। ठीक है, मैं सही बोल रहा हूँ यार। देखो ई एक्स ई फॉर्मेट का भी आप सॉफ्टवेयर बना सकते हो इसमें, क्योंकि FlutterFlow अभी जाके अपडेट किया अपने आप को, जहाँ पे आप मैक ओ एस का, विंडोज़ का सॉफ्टवेयर बना सकते हो। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। इतना समझ में आ गया ना आप लोगों को? ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। आप एक बार इसका डेमो भी देख सकते हो। डेमो मैं अगर इसे दिखा दूं आपको, टास्क मैनेजमेंट का है कोई एक, मैं डेमो दिखा देता हूँ। मान लो ये डेमो हमारा है, इसको मैं रन करके दिखा दूँ आप लोगों को। चलो ये देखो आप, कुछ इस तरह से, जहाँ से आप ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो। ठीक है, आप मेरी और वीडियोस देखोगे, उसमें मैंने कई सारे ऐप्स बनाए हैं जहाँ पे मैंने ड्रैग एंड ड्रॉप इस्तेमाल किया। बट आप ऐसे देख लो कि आप ड्रैग एंड ड्रॉप कर रहे हो जैसे पेंट में काम करते थे, सिमिलर वैसे ही है ये। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। आगे आते हैं तो नीचे आएंगे तो इसमें आपको क्या क्या चीज़ें मिल रही हैं। पहला तो बिल्ड डिफरेंटली, मतलब किस तरह से ये डिफरेंटली बिल्ड है, मतलब क्यों अलग लगता है सभी ऐप, सभी नो कोड बिल्डर से इसमें, क्योंकि आपका विजुअल बिल्डर है। ठीक है, easy data and API integration है। आप इसमें आसानी से डाटा इंटीग्रेट कर सकते हो, api इंटीग्रेट कर सकते हो। जो आपका डाटा आता है, मतलब जो बैकएंड होगा वो आपका फायरबेस पे होता है। उसके बाद api तो आप जानते ही हो, api इंटीग्रेट कर सकते हो आप। देन आप ऐप के अंदर कई सारे लैंग्वेज को इंटीग्रेट कर सकते हो। जैसे आपने ये देखो हिंदी कर लिया, यहाँ से चूज़ कर लिया, इंग्लिश कर लिया, स्पेनिश कर लिया, तो अपने ऑडियंस के लैंग्वेज के हिसाब से भी आप इसमें लैंग्वेज चूज़ कर सकते हो। और नीचे आते हैं, ठीक है, आप कस्टमाइज़ एवरीथिंग है, मतलब इसमें आपको एक विजुअल एक्शन बिल्डर मिलता है, जिस मतलब होता है, देखो विजुअल एक्शन बिल्डर और विजुअल ऐप डेवलपमेंट में थोड़ा सा फ़र्क है, ज़्यादा नहीं है, थोड़ा सा। विजुअल का मतलब देखो क्या होता है कि आप देख रहे हो, मतलब विजुअल का मतलब आप लेमैन लैंग्वेज समझो कि आप देख रहे हो और देख के किसी चीज़ को आप बिल्ड कर रहे हो। ओके, तो जैसे पेंट में करते हैं वो भी एक ऐप का एक विजुअल करा रहे हो, कर रहे हो, मतलब रेक्टेंगल ड्रैग कर रहे हो, पेंट डाल रहे हो, उसमें कलर फिल कर रहे हो, कलर पिक कर रहे हो, तो वो भी विजुअल काम कर रहे हो। उसी तरह आप इसमें जो एक्शन बनाओगे उसे भी एज ए विजुअल ही करना है। जैसे आप देख पा रहे हो यहाँ पे, मैं आपको अगर लेफ्ट साइड में थोड़ा सा जूम करके दिखाऊँ, ये ये देखो, आप पिकअप यहाँ पे क्लिक करके ऐड करते हो, ऐड करने के बाद ये ऐड होता है, उसके बाद ये ऐड होता है, तो आप देख पा रहे हो देखो क्या हो रहा है। अगर budget user is double equal to user record है तो ट्रू होगा, नहीं तो फॉल्स होगा। तो इसमें आप देख पा रहे हो हर चीज़। देन आता है कस्टम विजेट। आप अपने हिसाब से, अपने नीड के हिसाब से आप विजेट्स इसमें डाल सकते हो। जैसे बहुत सारे विजेट्स होते हैं, जैसे कैरोजल भी हो गया, ये सारे विजेट्स इनबिल्ट नहीं है, तो आप इसको डाल सकते हो। पर फ्यूचर में ये सारे विजेट्स FlutterFlow में आ जाएंगे। अभी ये अपने आप को बहुत जल्दी ही इम्प्रूव कर रहा है, ठीक। देन आता है कस्टम फंक्शंस। कुछ फंक्शंस ऐसे होते हैं जो आपका एडवांस कोड करने के बाद ही आता है, ठीक है। कुछ फंक्शंस होते हैं ऐसे, तो उनको भी आप इंटीग्रेट कर सकते हो। बट इसमें एक ट्विस्ट और है कि आपका जो FlutterFlow है ना, वो ओपन एआई का कोडेक्स प्लेटफॉर्म इंटीग्रेट करके रखा है अपने में। वो एक्चुअली एक प्लेटफॉर्म है ओपन एआई का, जहाँ पे आप कमांड लिखते हो, मतलब प्रॉम्प्ट लिखते हो या कमांड कर लो उसको, जब उसे लिखते हो ना तो उसका कोड जनरेट करके दे देता है आपको। आप ऐसे इमेजिन करो कि जब कुछ भी आप लिख रहे हो, मान लो आपको करना क्या है, दो नंबर का सम करना है, तो आप लिख दो सम ऑफ टू नंबर, तो आपको कोड जनरेट करके दे देगा कि भाई ये सब, भाई साहब ये आपका कोड रहा, आप इसमें ये पास कर दो, देन आपका ये कोड रन कर जाएगा। तो उसने ये इंटीग्रेट करके रखा है FlutterFlow ने। और नीचे आते हैं तो ये हमारे कस्टमर्स हैं जो कुछ बात करते हैं, ठीक है। देन और नीचे आते हैं, ये कुछ ऐप्स हैं जो डिज़ाइन है, आप प्ले स्टोर पर भी देख सकते हो इन सबको। हाँ, और जो इसकी सबसे मेन फीचर है ना, जो मुझे बहुत पसंद आता है, और इसी फीचर की वजह से ये ऐप, जो ये सॉफ्टवेयर है आपका, सॉफ्टवेयर नहीं कर सकते, ये जो वेब ऐप है ये सभी से अलग है। इसमें आप अपना कोड एक्सपोर्ट कर सकते हो। तो बहुत लोगों को ये कन्फ्यूज़न होगा कि अगर मान लो हम लोग हमने कोड एक्सपोर्ट कर दिया और हमारा प्रीमियम ख़त्म हो गया, मतलब जो हमने प्लान लिया था वो ख़त्म हो गया, या प्रीमियम लो या तो प्रो वर्जन लो, ख़त्म हो गया, तो क्या करोगे आप? क्या हमारा ऐप बंद हो जाएगा? क्या ऐप प्ले स्टोर पे है वो हट जाएगा? नहीं, ऐसा कुछ नहीं होगा। ये जो आप ऐप डेवलप करते हो वो इंडिपेंडेंट ऑफ प्लेटफॉर्म होता है, मतलब आप उसे कहीं भी रख सकते हो। पर सिर्फ एक चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा, जब भी आप ऐप में कुछ अपडेट करोगे, कोर अपडेट, मतलब डिज़ाइन में तो कुछ भी अपडेट कर सकते हो, बट कोई फंक्शनैलिटी में अपडेट करोगे या कुछ ऐसा अपडेट करोगे जो बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हो, मतलब बहुत ज़्यादा कोर में हो, तो उसको अपडेट करने के लिए फिर से आपको FlutterFlow का प्रीमियम या कुछ भी लेना पड़ेगा, जिस लेवल में आप प्रोजेक्ट अपना एक्सपोर्ट कर सकते हो। सिर्फ अपडेट नहीं कर सकते आप, अपडेट वो भी कोर लेवल का ही नहीं कर सकते, बाकी सारा आप अपडेट कर सकते हो अगर आपको कोडिंग आ रही है तो।
और FlutterFlow फीचर्ड हुआ था गूगल आई ओ कैप्टेरा शॉर्टलिस्ट में, गूगल पार्टनर क्लाउड भी है ये, गूगल क्लाउड का पार्टनर भी है ये। और इसके पास forty four hundred fifty K users भी हैं। ये हो गया, समझ आ गया ना आपको FlutterFlow के बारे में मैंने जो बताया है। चलो ये तो हो गया हमारा FlutterFlow के बारे में। अब इसके फीचर्स को देखते हैं। फीचर्स में क्या क्या है आपके, आप अपने आइडियाज़ को प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर सकते हो। ये सारी चीज़ें तो एडवर्टाइजमेंट के लिए होती हैं, पर चलो मैं आपको जो मेन फीचर्स बताता हूँ इसमें। पावरफुल फीचर्स, कोड ऑप्शनल। तो जो इसके सबसे अच्छे फीचर्स हैं जो आपका यूएक्स काफ़ी अच्छा करते हैं, मतलब यूज़र एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा कर देते हैं, वो होता है पहला एनिमेशन। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, जीरो से लेके हंड्रेड तक इसने एनिमेट किया हुआ है। तो इस तरह से आपको एनिमेशन आप अपने ऐप्स में रख सकते हो। जिसमें आता है आपका लोट लॉटी और राइव एनिमेशंस आते हैं, इन सबको आप अपने ऐप में इंटीग्रेट कर सकते हो। उसके बाद है आपका पुश नोटिफिकेशन। आप देख लो, जो आप अपने यूज़र को नोटिफिकेशन भेजते हो वो भी आप इसमें सिंपली इंटीग्रेट कर सकते हो अपने फायरबेस से। लाइट और डार्क मोड आप प्रोवाइड कर सकते हो यूज़र को, जिसको लाइट मोड पसंद है वो लाइट में देख लेगा, जो जिसको डार्क मोड पसंद है उससे डार्क मोड में कर सकता है अपना ऐप। इतनी ज़्यादा बड़ी चीज़ नहीं होती, वो फ़ोन सेटिंग के हिसाब से भी अपना कलर चेंज करता रहता है। देन आता है चैट एंड ग्रुप चैट। ये कुछ कस्टम फीचर्ड हैं, फीचर हैं जो आपको FlutterFlow के अंदर मिल जाएंगे, जहाँ पे आपको कुछ करना नहीं है, सिर्फ अपने हिसाब से चैट और ग्रुप चैट बना लेना है, टेम्पलेटिंग का इस्तेमाल कर लेना है। इस्तेमाल करने के बाद आप सिंपली इनमें अपने यूज़र्स को ऐड कर सकते हो, अपना डाटाबेस डिप्लॉय कर सकते हो इन सब में। उसके बाद और नीचे आते हैं, ये है आपका कोलेबोरेशन का, मतलब अगर आपके पास टीम्स हैं तो टीम्स में कैसे काम कर सकते हो आप। इसमें आता है आपका कमेंटिंग का फीचर आता है, कमेंट कर सकते हो किसी के डेवलपमेंट पे ही, शेयरेबल कर सकते हो, शेयर शेयर कर सकते हो, टीम्स में काम कर सकते हो। वर्जन कंट्रोल, ये आपका बहुत बेस्ट है। वर्जन कंट्रोल से होता क्या है कि ये कुछ टाइम के लिए जो भी आप चेंज करोगे उसे सेव कर लेगा। सेव करने से एक फ़ायदा होता है ना कि जैसे आप लो, मान लो कि कुछ आपने चेंज किया, ओके, अब जब आपने चेंज कर दिया तो गलती से वो डिलीट हो गया, या तो वो काम नहीं कर रहा है, या पुराना वर्जन काम कर रहा है, नया वाला वर्जन नहीं काम कर रहा है, तो आप इसमें रिवर्ट कर सकते हो उस चेंज को। इसलिए वर्जन कंट्रोल बहुत अच्छा होता है और ये इसके अंदर इंटीग्रेटेड है। एक्सपोर्ट क्लीन कोड कर सकते हो आप, ये तो आपको मैंने पहले ही बता दिया कि अपना आप कोड कर सकते हो, मतलब एक्सपोर्ट कर सकते हो। इसके बाद देखो कुछ इसके पास इंटीग्रेशन हैं, जैसे फायरबेस है, ऑलरेडी आपका डाटाबेस मैनेजमेंट पूरा यही देखता है। गूगल मैप है, कोड मैजिक है कि वन क्लिक में आप अपना ऐप जो है डिप्लॉय कर सकते हो प्ले स्टोर, गूगल प्ले सॉरी वही प्ले स्टोर पे या तो फिर ऐप स्टोर पे अपने एप्पल के। स्ट्राइप है, स्ट्राइप से आप ई कॉमर्स स्टोर्स डेवलप कर सकते हो। रेवेन्यू कैट है, एल्गोलिया है जहाँ पे आप सर्च देखते हो, गिटहब है, और ये सबसे अच्छा है कि गिटहब है आपके पास कि आप अपना कोड जो है गिटहब पे भेज सकते हो, सीधे कमिट कर दो, वहाँ पे पुश कर दो रिपोजिटरी में, वो सीधे चला जाएगा यहाँ से कोड।
और ब्रेन ब्रेन ट्री भी है जहाँ से आप सीधे अपने ऐप में पेमेंट ले सकते हो। और ओपन एआई का मैंने आपको बता दिया कि यहाँ पे कोड कोडेक्स नाम का है, जो आपको सिर्फ प्रॉम्प्ट लिखने के बाद ही आपका पूरा कोड जनरेट करके दे देता है। कोर प्लेटफॉर्म फीचर, जैसे आपका ड्रैग एंड ड्रॉप बिल्डर है, आप उठा के कुछ रख सकते हो, जैसे मैंने आपको यहाँ पे करके दिखाया था ये वाली चीज़, इसे इसको यहाँ पे रख दिए आप, ठीक है, ओके कोई बात नहीं, ये देख लो आप। रैप कॉलम में करे तो ये उठा के यहाँ पर इसको मान लो मैं यहाँ पर कुछ रखना चाह रहा हूँ तो यहाँ पर रख दे रहा हूँ, ये देखो आ गया आपका। तो ये ड्रैग एंड ड्रॉप फीचर्स होते हैं। टेम्पलेट स्क्रीन्स हैं, टेम्पलेट स्क्रीन्स का मतलब होता है जैसे आपने इस पर क्लिक करोगे आप, ये देखो इस पर आ जाओगे, इस पर क्लिक करोगे तो आपके पास कई सारे टेम्पलेट स्क्रीन्स मिल जाएंगे, जैसे ये सब सारी चीज़ें हैं। उसके बाद है टीम कोलेबोरेशन, मैंने आपको पहले बता दिया, 140 प्री बिल्ड कंपोनेंट, और ये सारे बढ़ते चले जा रहे हैं, जिसमें आपका कार्ड है, यूज़र प्रोफाइल्स कुछ हैं, ऐसे ऐसे सारी बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें। आप अपने ऐप को रन और टेस्ट भी कर सकते हो। फायरबेस कंटेंट मैनेजमेंट है जो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। इससे आप सिंपली अपने फायरबेस के अंदर ही यहाँ से कंटेंट ऐड भी कर सकते हो, डिलीट भी कर सकते हो और अपडेट भी कर सकते हो यहाँ से। और कमेंटिंग इन प्रोजेक्ट आपको पता है, डेवलपमेंट एंड टीम फीचर में फायरबेस इंटीग्रेशन ने बता दिया मैंने पहले ही आप लोगों को। कस्टम विजेट्स हैं, कस्टम फंक्शन है, कस्टम एक्शन क्रिएट कर सकते हो, जैसे क्लिक करके आपको रुपीज़ को कन्वर्ट करना है डॉलर में, ये सारी चीज़ें कर सकते हो। कोड डाउनलोड कर सकते हो, थर्ड पार्टी इंटीग्रेशन कर सकते हो आप, जैसे आपका पेपाल, एल्गोलिया, ये सारी चीज़ें हैं। api इंटीग्रेशन ये कर सकते हो आप, और ये बहुत अच्छी चीज़ होती है api इंटीग्रेशन। इससे आप अपने ऐप को एक ऐसा पावर देते हो कि ये कुछ भी कर सकता है, क्योंकि आप थर्ड पार्टी का ऐप इस्तेमाल कर रहे हो, थर्ड पार्टी का इंटीग्रेशन इस्तेमाल कर रहे हो, समझे। जो लोग डिज़ाइनर नहीं होंगे, जो लोग कोडर होंगे या तो थोड़ा टेक्निकल नॉलेज होगा उनको, उनको पता होगा कि ये api इंटीग्रेशन जो होता है कितना अच्छा होता है, ठीक है। चलो गिटहब का हो गया, स्टेट मैनेजमेंट अभी जल्द ही आ जाएगा। अब आते हैं हम लोग इसके प्राइसिंग पे, ठीक। यहाँ तक आप लोगों को समझ में आ गया ना। प्राइसिंग देखते हैं इसका। तो प्राइसिंग इसमें आपको दो मिलेगी, पहला होगा आपका मंथली और सेकंड होगा एनुअल का। तो जो मंथली प्राइसिंग है आपकी, उसमें चार चीज़ें मिलती हैं, फ्री, स्टैंडर्ड, प्रो और टीम्स का। ओके, जो फ्री है वो तो फ्री रहेगा ऑफ कोर्स, वो ज़ीरो रुपीज़ का होता तो वो फ्री ही रहेगा ना। उसमें आपको सिर्फ चार फीचर्स मिलते हैं। Core platform feature, core platform feature वो फीचर्स होते हैं जैसे आप सारी चीज़ इस्तेमाल कर सकते हो, बट उसमें क्या होगा, आप ए पी के डाउनलोड नहीं कर सकते, कोड डाउनलोड नहीं कर सकते। कोर प्लेटफॉर्म फीचर मैंने बता रहा था, सॉरी मैं इधर चला गया। हाँ, कोर प्लेटफॉर्म फीचर जो होते हैं वो होते हैं आपके ड्रैग एंड ड्रॉप, जो आप फीचर्स यहाँ पे देखे थे, मैं आपको फिर से दिखा दूँ ये फीचर्स।
ये देखो जो फीचर्स यहाँ पे हैं लिखे हुए हैं, लिस्टेड हैं, वो सारे फीचर्स आपको फ्री में मिलेंगे, ठीक। कोर प्लेटफॉर्म के अंदर प्री बिल्ड टेम्पलेट मिलेगा, फायरबेस इंटीग्रेशन मिलेगा और दो api एंड पॉइंट ही इस्तेमाल कर सकते हो। पर आप इसमें कोड एक्सपोर्ट नहीं कर सकते, एपीके डाउनलोड नहीं कर सकते अपना बिल्ड करके, गिटहब नहीं लगा सकते, ऐप डेवलपमेंट पे मतलब वो नहीं कर सकते, क्या कहते हैं उसको, डिप्लॉय नहीं कर सकते, और गूगल ट्रांसलेट इस्तेमाल नहीं कर सकते आप, चैट सपोर्ट नहीं ले सकते, बिल नहीं मैनेज कर सकते और शेयर डिज़ाइन लाइब्रेरी भी नहीं कर सकते हो। देन आते हैं हम लोग स्टैंडर्ड में। स्टैंडर्ड आपका 900 का पड़ता है। इसमें आप वो सारी चीज़ें कर सकते हो जो फ्री में थी। उसके बाद एपीके और कोड भी डाउनलोड कर सकते हो आप। देन आते हैं प्रो में। प्रो में आप सारी चीज़ें कर सकते हो, दो चीज़ नहीं हो सकती जो आपकी मैनेज्ड बिलिंग होती है और शेयर डिज़ाइन लाइब्रेरी नहीं कर सकते आप। उसके बाद आते हैं टीम्स में। टीम्स में सारी चीज़ें आप कर सकते हैं जो आपका कॉस्ट होता है अराउंड 2100 का, ठीक। देखो यार, देखो प्राइस जो है ना वो ज़्यादा नहीं है। आप इतना प्राइस तो फास्ट फूड और दूसरी चीज़ें खाने में पीने में वेस्ट, मतलब देखो यार प्राइस ज़्यादा नहीं है, इतना पैसा तो आप लोग वेस्ट कर देते होगे सिर्फ बाहर चीज़ें खाने पीने में, ठीक। तो आप उन पैसों को भी सेव करके आप प्रॉपर एक ऐप डेवलप कर सकते हो। पर मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ, एक टिप देता हूँ कि आप इसको कैसे फ्री में इस्तेमाल कर सकते हो। फ्री में इस्तेमाल करने के लिए आप क्लिक करना है इस पर, एजुकेशन पे। यहाँ से अगर आप यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हो या तो आपके घर में कोई यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट हो तो वहाँ से उसका आप आईडी कार्ड ले सकते हो। आईडी कार्ड लेने के बाद आप नाम डाल दो उसका, यहाँ पे गेट स्टार्टेड करते हैं, यहाँ से कंटिन्यू करते हैं। एक्चुअली हाँ मैंने ये फिल मतलब लगता है मैंने कर दिया था क्या, नहीं, ओके। ये नेम आप डाल सकते हो। नेम डालने के बाद मैं दिखा देता हूँ आपको। यहाँ से आपका do you have a school इसी email I D no कर तो कर दो यहाँ से। If you don't have school address email we are unable to create student ID दिखाएं। If you would like to add information to our wait list so you can I understand कर सकते हो। व्हाट इज़ योर ईमेल डाल सकते हो यहाँ पे। मान लो मैं कुछ भी ईमेल डाल देता हूँ। यहाँ पे स्टूडेंट प्राइसिंग प्राइसिंग कर सकते हो यहाँ पे, ओके कर दो। फुल नेम ऑफ इंस्टीट्यूशन डाल सकते हो, जैसे मैं सिंपल सैम्पल कर रहा हूँ ये, आगे मैं करूँगा तो मेरा सेव हो जाएगा तो मैं नहीं करने वाला, ठीक। अगर आपके पास ईमेल आईडी है स्कूल की या कॉलेज की तो आप वहाँ से इंटर करके आपका दो दिन के अंदर फ्री कर दिया जाएगा वेरीफाई होने के बाद, अगर सक्सेसफुली वेरीफाई हो जाता है तो, ठीक है। ये रहा प्राइसिंग का, स्टूडेंट प्राइसिंग बता दिया कि किस तरह से आप फ्री में इस्तेमाल कर सकते हो।
अब आते हैं इसके डॉक्यूमेंटेशन पे। आप इसका जब डॉक्यूमेंटेशन पेज खोलोगे ना तो आप सही बता रहा हूँ खुश हो जाओगे। इसमें आपको सब कुछ दिया हुआ है, आप देखो सब कुछ मिल जाएगा आपको यहाँ से, ठीक। ये देखो आप FlutterFlow एक्सपर्ट बनना चाहते हो, यहाँ पे आपको हर चीज़ मिल जाती है जो आप नहीं कर पा रहे हो, तो यहाँ से भी आप सीख सकते हो सारी चीज़ें। या तो मेरा फिर यूट्यूब चैनल तो है ही सिखाने के लिए आप लोगों को। चलो आज के लिए बस इतना ही। अगर देखो अभी तक कुछ समझ नहीं आया तो प्लीज़ कमेंट कर देना। हाँ, एक चीज़ मुझे और बतानी थी आप लोगों को कि मैं वेबिनार ला रहा हूँ 15 तारीख को, तो प्लीज़ सब लोग जाके रजिस्टर कर लो, ठीक है, रजिस्टर कर लो, क्योंकि मैं उसमें ए टू जेड हर चीज़ बताने वाला हूँ। चलो आप लोग अपना ख्याल रखना, मिलते हैं आपको दूसरी वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग गुड नाइट, अगर सुबह देख रहे हो तो good morning, good afternoon, good evening. चलिए ख्याल रखिएगा, बाय बाय।